हेलो जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल NAUKARI TAK पे। आशा आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। सबसे बड़ी न्यूज आप सभी के लिए बता दें, ये न्यूज सुबह में आया और आज हो गया सत्रह सत्रह जुलाई है और आज आपका बिहार का जो डीएलएड में 2024 से 26 सेशन में जिन्होंने एग्जाम दिया और भविष्य में एडमिशन लेना चाहते हैं उनके लिए आज फर्स्ट मेरिट लिस्ट आ गया है। क्या मैंने बोला? फर्स्ट मेरिट लिस्ट आज आ गया है। तो सबसे पहले आप डाउनलोडिंग कर चुके होंगे, मोबाइल में नहीं किए हैं तो सबसे पहले मैं आपको NAUKARI TAK पर यह बता दूं कि फर्स्ट मेरिट लिस्ट डाउनलोडिंग कैसे करें, आपका उसमें नाम है कि नहीं, अगर नाम नहीं है तो अगला प्रोसेस क्या होगा, सेकंड मेरिट लिस्ट कब आएगा, स्लाइड अप क्या होगा। फिलहाल आप इतना जान ले, सब पे बातें करेंगे, लेकिन ये जान लीजिए कि बिहार डीएलएड 2024 सेशन 24 से 26 सेशन के लिए फर्स्ट मेरिट लिस्ट जारी हो गया है। डाउनलोडिंग करने के लिए आपको सिंपल जाना है वेबसाइट पे। ये वेबसाइट आपके स्क्रीन पे, गूगल खोलिएगा, गूगल में आप डालिएगा स्मॉल लेटर में D L Ed Bihar dot com, बस यही डालना स्मॉल में, D E L E D B I H A R dot C O M, D L Ed Bihar dot com डालिएगा, आपके स्क्रीन पे सब कुछ ऐसा दिखेगा। ये देखिए साहब, आप गूगल में, गूगल में क्या मारिएगा, गूगल में यहाँ देखिए है ना, D L Ed Bihar dot com. जैसे ही आप इसको चलिए पीछे भी ले लेते हैं समझने के लिए, पीछे ले ले, चलिए ये देखिए, जैसे ही गूगल में, अब तो समझ में आएगा और आप समझदार भी है, तो D L Ed Bihar dot com डालिएगा, आपके स्क्रीन पे ऐसा दिखेगा। इस पहले पे क्लिक कर दीजिएगा, जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपके स्क्रीन पे ये इंपॉर्टेंट लिंक खुलेगा, जिसमें लॉगिन आईडी और डेट ऑफ बर्थ डालना है। आप सभी जानते हैं लॉगिन आईडी में यहाँ जो है रोल नंबर, अपना रोल नंबर डालिएगा, डेट ऑफ बर्थ में अपना जो जन्म तिथि है वो डालिएगा। डेट ऑफ बर्थ में जैसे यहाँ बहुत लोग गलती करते हैं, उसके लिए मैं बता दूं एक चीज, यहाँ देखिए डेट ऑफ बर्थ जहाँ बोल रहा डालने के लिए, जैसे मान लीजिए किसी का एक है, एक जनवरी है ना, एक जनवरी, तो एक, एक तारीख एक जनवरी, तो ऐसे 2005 या 2000 दीजिएगा, ठीक है, ऐसे डेट ऑफ बर्थ ऐसे डालिएगा तो आपको दिक्कत नहीं होगा। समझ गए ना आप। किसी का 2 जनवरी है, मान लीजिए 2 फरवरी है, तो 2 का मतलब जीरो दो, फरवरी का मतलब दूसरा महीना, तो जीरो दो, और 2005 में है तो 2005, एक साथ, यही डेट ऑफ बर्थ ऐसे डालिएगा तो आपको खुलने में दिक्कत नहीं होगा। अच्छा लगा, आगे देखिए साहब, तो यहाँ डालिएगा, लॉगिन कीजिएगा, आपके स्क्रीन पे आपका सब कुछ होगा, आपका नाम है कि नहीं आप खुद देख लीजिएगा, दिक्कत हो साइबर कैफे चले जाना, ठीक है। मुद्दा ये आता है कि जिसका नाम नहीं आया, मैंने लिखा है यहाँ देखिए, इस पे तो सब बात करेंगे, चलो मेरिट लिस्ट आ गया, बहुत अच्छी बात है। जिसका नाम नहीं आया अब वे लोग क्या करें? तो भैया उनको अब क्या करना होगा, फिर से जो जो कॉलेज आपने चुना था चाहते उसमें बदलाव करें, है ना। आप बदलाव करके भी फिर से में नाम आ जाए, क्योंकि अब जो प्रोसेस आएगा वो है सेकंड मेरिट लिस्ट, और वो सेकंड मेरिट लिस्ट आपको भी बहुत जल्द देखने को मिलेगा, ठीक है। 25 के बाद 25 जुलाई तक आपको सेकंड मेरिट लिस्ट देखने को मिलेगा। तो सेकंड मेरिट लिस्ट से पहले आप लॉगिन करके अपने साइट पे लॉगिन करके फिर से आप क्या कीजिए, आप कॉलेज को अदल बदल भी कर सकते हैं अगर आपका फर्स्ट मेरिट में ना, नाम नहीं आया तो। ये हम अपने मन से नहीं बोल रहे हैं, ये देखिए ना, ये देखिए सूचना है। जब आप ऐसे ही जब खोलेंगे, जब खोल लेंगे तो यहाँ पे नोटिफिकेशन है 14, इस पे क्लिक कीजिए। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपके स्क्रीन पे ये दिखेगा, आपको दिखाई देगा। पहले ये देखिए, आप आपको दिखाई देगा, पहले ये बताइए सर। चलिए मुझे लगा आपको दिखाई देगा। ये सूचना है और इस सूचना के आधार पे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति यानी बीएसईबी बोर्ड पटना ने 17 जुलाई का वादा किया और 17 जुलाई को बिहार का डीएलएड का 24 से 26 सेशन का फर्स्ट मेरिट लिस्ट आ गया। तो हम इसको मान के चलते हैं। यहाँ देखिए सूचना है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति, चूंकि यही आपका एग्जाम कंडक्ट करवाई 24 से 26 सेशन के लिए, तो यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण तिथि है, इसको आप देखिए जिससे कि आपको कुछ समझ में आ जाएगा। ये देखिए साहब, प्रथम चयन, यहाँ देखिए प्रथम चयन सूची जारी करने की तिथि तिथि जो है सत्रह को है, तो सत्रह जुलाई आज आ गया। इसके बाद नामांकन की अवधि, अब आपका नामांकन होगा, जिनका भी नाम आ गया है, कौन कौन डॉक्यूमेंट लेके आप विद्यालय में जाएंगे वो हम इस पे वीडियो ला देंगे, तो आप बने रहिएगा। तो नामांकन की अवधि कब से है? आज फर्स्ट मेरिट लिस्ट आया और कल से, यानी कल अट्ठारह हो गया, कल से लेके तेईस तक, कल से लेके तेईस तक आपका नामांकन चलेगा। यानी विद्यालय में जो भी कॉलेज आपको आवंटन हुआ है, सरकारी या प्राइवेट, वहां जाके आप अपने सारे डॉक्यूमेंट जिसमें आपने फॉर्म डाला, admit card, score card DElEd का, और जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास ओरिजिनल है उसके साथ फोटो कॉपी लेके जाना। और अट्ठारह से लेके तेईस तक आपका एडमिशन चलेगा। और जैसे ही तेईस लास्ट डेट है, आपको बाईस तक ही करवा लेना है। और जैसे ही ये डेट खत्म होता है, इसके बाद आपका जो भी प्रोसेस है स्लाइड अप का वगैरह वगैरह चौबीस तक। इसके बाद जिनका फर्स्ट मेरिट में नाम नहीं आया उनके लिए देखिए, जिस विद्यार्थी का चयन प्रथम चयन सूची यानी फर्स्ट मेरिट लिस्ट में कहीं भी नहीं होता है, उसके लिए नया विकल्प भरने अथवा पूर्व के विकल्प में परिवर्तन करने की अवधि, यानी आप उसको ऊपर नीचे बदल सकते हैं, तो बदल लीजिएगा, क्या दिक्कत है। क्योंकि आपका नाम नहीं आया और सभी की अच्छा होता है कि सरकारी कॉलेज में ही आए।
तो आपका नंबर कम है तो प्राइवेट कॉलेज डाल लीजिए ना, क्या दिक्कत है, पैसा ज़्यादा लगेगा, डेढ़ लाख रुपया खर्चा होगा। तो आपका जो है 25 से लेके 25 और 26 दो डेट आपको दिया गया है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप प्लीज। 25 और 26 दो डेट ऐसा दिया गया है, इसी दो डेट में आप लॉगिन करके आप पूर्व में जो भी आप कॉलेज दिए हुए हैं उसका आप बदलाव कर सकते हैं, उसका ऊपर नीचे फिर से आप चयन कर सकते हैं। तो जिनका भी नाम नहीं आया है इस डेट को याद रखें, 25 और 26 आप चेंज कर लीजिएगा ऊपर नीचे जो भी कॉलेज चाहते हैं फिर से दोबारा। इसके बाद एक से दो दिन में आपका सेकंड मेरिट लिस्ट आ जाएगा। यही सूचना था जो आपको हम बताने का प्रयास किए। हम आपको जिसका नाम नहीं आया है सेकंड मेरिट लिस्ट में, आप उसके लिए आप क्या कीजिएगा, 25 और 26, 25 और 26 को दो डेट में आप, आप अपने कॉलेज को फिर से सुधार कर लीजिए। लॉगिन आईडी करके कैफे में चले जाइएगा, आपको कम नंबर है तो प्राइवेट कॉलेज चुन लीजिए, आसानी से आपको मिल जाएगा। डाउनलोडिंग कैसे करना है समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। और नेक्स्ट वीडियो आपका जो आएगा, जिनका भी चूंकि एडमिशन कल से स्टार्ट होगा, फर्स्ट मेरिट लिस्ट में जिनका भी नाम आ गया है 18 से लेके 23 जुलाई, 23 जुलाई तक आपका एडमिशन चलेगा फर्स्ट मेरिट लिस्ट वाले का, ठीक है। एडमिशन कब से कब तक चलेगा, ये आपका चलेगा 18 से लेके, ठीक है। तो इसमें डॉक्यूमेंट भी आपको लेके जाना होगा, तो क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना होगा, नेक्स्ट वीडियो आपका क्या मैं इस पे लाऊं, आप लोग कमेंट कीजिएगा प्लीज। सही से अगर वीडियो देखे हैं, आपके घर में कोई है तो बताइएगा क्या कौन-कौन डॉक्यूमेंट आपको नामांकन में लेके जाना है, आप कमेंट कीजिएगा, मैं पक्का इस पे वीडियो लाऊंगा, पक्का 100%। आप बस प्लीज इस पे कमेंट करना। डॉक्यूमेंट पे अगला वीडियो आएगा। आप NAUKARI TAK देख रहे हैं, NAUKARI TAK को सब्सक्राइब कर लीजिए। 2,05,000 का आपका फैमिली है, जिससे मैं सूचना आपको दे पाऊँ। आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।